इस video में हम बात करने वाले हैं live wallpaper 4K wallpaper. ठीक है, कहने का मतलब है आप अगर अपने फ़ोन की जो स्क्रीन है आप उस पर कुछ ऐसे Wallpaper लगाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि वो एकदम बिल्कुल यूनिक Wallpaper हो, ठीक है, यानी कि हमारे फ़ोन जैसा लुक किसी का भी जो लुक है वो दिखना नहीं चाहिए, तो आप इस Wallpaper को यूज कर सकते हैं। इस Wallpaper को किस तरीके से यूज करना है चलिए हम जान लेते हैं। सबसे पहले बता दूं आपको, इस एप्लीकेशन के लिंक मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए हम यहां से इसे सबसे पहले तो इंस्टॉल कर लेते हैं अपने फ़ोन में। इसमें आपको कुछ पैसे देने होंगे, पर आपको इस वीडियो को देखने के बाद आपको यहाँ पर पैसे देने नहीं होंगे। ठीक है, आपको किस तरीके से यूज करना है वो आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। चलिए हम यहाँ से इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद में आपके सामने कुछ इसका इंटरफेस है, कुछ इस तरीके से यहाँ पर ओपन होगा। तो आपको यहाँ पर एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा, जैसे लाइव Wallpaper है तो आप यहाँ पर सिंपली क्लिक करेंगे और ये Wallpaper है आपके फ़ोन में यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से। ठीक है, अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कितना यहाँ पर प्यारा लग रहा है। ठीक है, और इसी के साथ में यहाँ पर ये स्पीड का ऑप्शन मिल रहा है, तो आप यहाँ से स्पीड भी मैनेज कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि ये तेज़ी से उड़े। ठीक है, आप देख पा रहे हैं, शायद ही आपको कैमरे में हल्के हल्के देखने को मिलते हों। ठीक है, तो इस तरीके से भी आप यहाँ पर बना सकते हैं। इसके बाद में हम बैक करेंगे। बैक करने के बाद में और भी आपको इसमें बहुत सारे अमेजिंग आपको इसमें वॉलपेपर्स देखने को मिल जाएंगे, कर सकते हैं। तो चलिए एग्जाम्पल के तौर पर मैं इस Wallpaper को यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ। अब इस Wallpaper को हमें लगाना किस तरीके से है, ठीक है, वो चलिए हम जान लेते हैं। सबसे पहले आप इसे यूनिक बना सकते हैं। अब यूनिक किस तरीके से बना सकते हैं, जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो आप यहाँ से जो इसकी स्पीड है वो आप यहाँ पर फुल कर दीजिएगा। ठीक है, उसके बाद में आप यहाँ पर डन करेंगे तो अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है, कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, उसके बाद में आप यहाँ पर शेयर पर सिंपली क्लिक करेंगे। आपसे पूछा जा रहा है कि आप यहाँ पर प्रो करना चाहते हैं, यानी कि आप इस Wallpaper को खरीद कर लगाना चाहते हैं यहाँ पर, या फिर आप ऐड देखना चाहते हैं। तो आपको करना क्या है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, बस आपको एक सिंपल सा यहाँ पर ऐड देख लेना है और उसके बाद में आप इसे यूज कर पाएंगे। ठीक है, बस आपको यहाँ से हटा देना है इस तरीके से। ठीक है, और उसके बाद में ये Wallpaper है डाउनलोड हो जाएगा आपके फ़ोन में और आप इसे यूज कर पाएंगे। ठीक है, जैसे कि सेट Wallpaper, ठीक है, होम पर लगा लीजिएगा या फिर लॉक स्क्रीन पर लगा लीजिएगा। ठीक है, तो मैं होम पर लगा देता हूँ और उसके बाद में हम इसे सेटिंग्स पर सिंपली क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम ऑटोमेटो इस परमिशंस को हम यहाँ से इसे ऑन कर देंगे। ठीक है, उसके बाद में हम यहाँ पर बैक कर देंगे।
बैक करने के बाद में आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। तो जो आपके यहाँ पर जो स्क्रीन का लुक है वो यहाँ पर पूरी तरीके से चेंज हो चुका है, ठीक है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और आपके मन में फिर भी किसी प्रकार का कोई सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।